आज हम बना रहे हैं रम्दान स्पेशल में चिकन बिर्यानी तो इसके लिए सबसे पेले हम आपको एक दम सही मिजान बताएंगे एक टेबलिसपुन शाजीराज चार स्टारल पूल लीए हैं एक सीनेवन की तुकड़े थेंट से बारां हमने लॉंग लियेables है थीन से चार सैल हुप हमें 5 हरी एलाइक नहीं बाली एलाइक लिए 12-15 काली मिल्च लिए और rappelle यह यह लिए 4-5 हरी मिल्च और प्याज क gloss कर लिए इसमें लंग स्कून कर लिए 30 kelov कि दो मिजान रखें आप इस बाग का जरूर ध्यान रखें ताकि इससे बिर्यानी में आपकी ग्रेवी बहुत ही बढ़िया बने इसमें मसाला हो सुकी सुकी वली बिर्यानी कोई जाधा पसंद नहीं करता इसके लिए प्यास की हमने कॉंटिटी थोड़ी जाधा रखिए अभी हमने ओईल रख द करणी की कर्ग दालज देंगे खटी में रिमिर्ची दालेंगे और यह दाल देगे शाजी रह शमागे रहें और यह हम दाल देगे लाउंग और घाल चिरी अज़ी गया पेस पत्र श्रक्च। अजिए हमारी लाइची और बड़ी लाइची ती इस राज़ फुल अजिए हमने इसे एक इनिट का पाइड देना है हमने इसमेड कर देना है अजिए अपनी हमारी फुल्स याग अजिए आपको प्यास देखने में अभी फिलास बहुत जादा दिकरी है लेकिन जब पूरी तरह से हमारी प्यास फ्राइ हो जाएगी तो आपको आपको समझेंगा कि एकदम सही मिजान में मैंने प्यास लिएँ अब हम इसमें एड कर देंगे थोड़ा सा नमक दाल देंगे ताकि हमारी प्यास अच्छे से जल्दी से फ्राइ हो जाए यह मैंने देड़ किलोग जाने के लिए एकदम सही कॉंटिति आपको बताइँ आप जरूर इस रेसिपी को जरूर प्राइ कीजिए और मेरी कॉंटिति का भी आप जरूर यूज कीजिए अपने खाने में यह आपको एकदम परिफेक्ट लगेगा अभी हमने इसको थोड़ा सा धक देना है यह हमने सवा किलोग चिकल लिया है इसको हमने अची तरह से मसाला अभी हमने सबसे प्राइब मसाले निकाला ले प्रण दही और यह एक टेबल स्पून, हमने नमक लिया है दो टेबल स्पून हो मने लाल मिलवेच पोडर लिए दो बलस फुन में कोरियंडर पॉर्डर लिआ है हमने थेबल स्पून गरम मसालर लिए और एक टेबल स्पून मैं टर्मरिक पॉडर तुय सबसे पहले हमbullet में मड़ले कर देंगे को हमने सब्द zerіखो करके मडलें अगर आपके पास टाइम है तो अगर आप इसमें अचया करने के लिए रफ तो आम डाइक प्यास बगर आपके प्यास प्राई मन के बाद I don't, here's whole material, तो जब अर्य दौंड़को lot देना है अब अब इस में लिया है एक मुट्टई पुदीना लिया है और हमने लिया है फ्रेश कुरियंडर और वाना यह लिए कसूरी मिती, यह भी हम इसमें पीसेस में चिकन में आड़़ कर देंगे और वह आपके अच्छी तरह से भी मिक्स कर लेना है हमने मसालन लगाके रग दिया, यह भी हम साइड में रग देंगे हमारी प्यास पूरी तरह से नर्म हो चुकी है अब हम इसमें आड़ कर देंगे हमने 6-7 मीडियम साइज के लिए टोमाटो अब हमने इसको कट लगा दिया है कट कर दिया है हमने इसको स्लाइस के शेप में अब इसको अच्छी तरह से इसमें पकाएंगे हमने देख तलो चावल लिए यहांने बीड़ी बिर्यानि का राइस लिए है आप बिर्यानि के लिए अच्छी वाले सब्सक्राइब एकदम मोटा पकता है इसलिए अगर आप खाते हो तो एकदम अच्छा बिर्यानी का अच्छी कॉल्टी वाला चावल यूज कीजिए यह अगर आप मैं आपको पानी का मिजान दिखा देती हूँ अगर यह एक पतेली चावल है तो हमने इसका डबल पतेली पानी चावल भिगा हो हो इन्हार थे जिए हमारे पीयास पुरी तरह से ठ्क्राई हो चुकि अच्छी तरह से प्याज ने हमारा थेल छोड़ दिया है अब हम इसमे आड कर देंगे हमारा मैरेन डिक यह हूआ का भी रेस्टो हो चुका है हमने इसको अच्छी करा से पूरा नमक दाल दिया है क्योंकि हमारा चिकन में नमक दाल प्यास प्यास में अपने अपने प्यास के अक्रणा टालें हमने इसमें चेक रते जाना चीए और दुड़ा भाइने नी चीए ताकि इसमें बॉटम में लगे नहीं इस बात का ध्यान रखे है हमारे पानी में बॉइला चुक है हमने चावल को इस्ट्रेंड करके अभी हमने इसमें डालना है आप शुर्सपीर धरन रखिए जब आपका पानी बॉइल हो जाए तब आ रखते हैं तो आप नास फ्लेम पर पकाना है और हमने 80-85 परसंट पकाना है 15 परसंट अमने से इसमें कनी रखनी है ताके हमारा मसाली के जब उपर जब दाले तो यह तरह से पक जाए हमने इसमें भार-बार डंडी नहीं लगानी है यह देखिए हमारे मसाली पूरी तरह से तयार हो चुका है हमारे पिसे से बहुत अच्छी तरह से हमारे चिकन भी पक चुका है बहुत ही बढ़िया की ग्रेवी और कलर आया है हमारे ग्रेवी में अभी हम टेस्ट नहीं कर सकते इसे यह देखे हमारा चावल 80% पक चुका है अभी हम इसमें अभी से हम 5% स्रीफ हमने इसे और पकाना है फिर हमने स्टेंट करके हमने हमारे मसारे की उपर दाल देना है हमारा मसारा भी पूरी अच्छी तरह से पक चुका है अभी हम इसकी बोटियों को बराबर पिसेश को हमने इसको सेट कर देना है ताकि आपकी पिसेश एक तरफ ना हो हमारा चावल 85% पक चुका है अभी हमने इसे स्ट्रेंड भी कर लिया है अभी हम इसे दाल देंगे बिस्मिल्ला हमने इतना बटर कर तुकडा लेना है हमने इसके चारो बाजू से गुमा देना है इसके उपर से अभी हमने इसमें एक चमच केवडा वाटर यूज़ कर गया है इसमें एड कर देंगे अभी हमने कलर किया है पानी पानी कलर वाला पानी हम भी हमने इसमें डाल देना है आप चाहिए तो कोई और कलर का भी यूज़ कर सकते है अभी हमने इसमें जाक कर रख देना है अच्छी तरह से ढखकर 10 मिट तक हमने मिडियम फिलेम पर रख देना है इसको हमने नीचे पते लिग नीचे अभी हमने इसमें रख दिया तक तवा तवा लगा कर रखना है नहीं तो आपके बॉटर में मसालस जल सकता है आप इस बात का ध्यान रखिए जब आपकी चावल के उपर अगर भाप आ जाती है तो आपने फिलेम को बन कर देना है हमारी बिर्यानी में भाप आ चुके अभी हम फिलेम को कर देंगे बन और अभी हम निकालेंगे प्लेट में हमारी दम बिर्यानी तयार हो चुकी है अभी हम इसमें हमने प्यास का बिरि तैयार हो चुकिये तो अब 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 मेरी रेसिपे को जरूर आप लोग जरूर प्राइब कीजिए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरी चानल को सब्सक्राइब कीजेए, शेयर कीजिए और बेल अब अब पर किलिक कीजिए ताक्यby को आपको सबसे पहले मिले मेरी वीडियो को देखने के लिए थैंकियू शुक्रिया अपनी बहुत सरी दौा में आद रखिए